हे दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो अभी रिव्यू करेंगे Samantar Season 2 का। उससे पहले वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो सीज़न टू का बात करूँ उससे पहले आप सीज़न वन देख लिए हो तो ठीक है, नहीं देखे हो तो जाओ आप उसको देखो, क्योंकि सीज़न टू जो है फुल टू कनेक्टेड है सीज़न वन से। तो चलिए बात करते हैं कि सीज़न टू कैसा है। तो सीज़न टू जो है वहीं से स्टार्ट होता है जहाँ पे जो है सीज़न वन एंड हुआ था। कुमार को जो है चक्रपाणी अपना जो है पर्सनल डायरी दे देता है कि भाई लो, यही मेरा जो है लाइफ का जितना इंसिडेंट हुआ इसमें जो है लिखा हुआ है। तो क्या कुमार जो है अपना आने वाला फ्यूचर चक्रपाणी का पास्ट से जो है देख के क्या वो जो है बदल पाएगा? क्या जो है भाग्य का लिखा हुआ जो उसका डेस्टिनी है वो क्या उसको बदल पाएगा? अब ये जानने के लिए आपको जो है सीज़न टू देखना पड़ेगा। बात किया जाए कि स्टोरी कैसा था, तो स्टोरी जिस प्रकार से दिखाया गया है काफ़ी अच्छा मेरे को लगा है। पर्सनली जिस प्रकार से प्रेजेंटेशन किया गया है इसमें कुछ नहीं, वैसा नहीं कि कुछ नया देखने को मिलेगा। आप बहुत जगह इसको गेस भी कर लोगे, बहुत जगह जो है गेस नहीं कर पाओगे, बहुत जगह। तो इसमें जो ही देखने को मिलता है, लव होता है, रोमांस होता है, धोखा होता है, ये सब यही देखने को मिलता है। बट जिस प्रकार से इसको प्रेजेंटेशन किया गया है डायरेक्टर के द्वारा, चाहे एक्टर का परफॉर्मेंस हो गया, चाहे स्क्रीन प्ले हो गया, सभी चीज़ इतना खूबसूरती से दिखाया गया है कि आपको जो है एपिसोड वन से लेके एपिसोड टेन तक बांध के रखेगा, जो कि ईच मैक्सिमम तो लगभग थर्टी प्लस मिनट का है, थर्टी वन मिनट का, और कुछ जो है अट्ठाईस मिनट का, और लास्ट वाला जो है अट्ठारह मिनट का है लगभग। तो पूरा मतलब आपको जो है सीज़न टू का पूरा दस एपिसोड जो है आपको एकदम इंगेज करके रखेगा। इसका स्क्रीन प्ले काफ़ी इंगेजिंग है। साथ में बात करूँ एक्टर का परफॉर्मेंस का, तो स्वप्निल जोशी का बात करूँ तो उनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है इसमें यार। जिस प्रकार से उनको हम लोग बचपन से देखते आ रहे हैं, रामायण के ज़माना से, जब लव कुश मतलब लव का रोल किए थे शायद होना, उस टाइम से देखते आ रहे हैं उनका, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है जिस प्रकार से उनका एक्टिंग इसमें निखर के आया है, बहुत अच्छा है यार। जब उनका जो है घमंड वाला एटीट्यूड बोल सकते हो, जब ऑफिस में जो देखने को मिलता है, जब बिजनेसमैन आता है उस टाइम दोनों का जो होता है घमंड से एकदम ठहरा होकर जो सिगरेट मार के बोलता है, वो सब काफ़ी उसका एटीट्यूड काफ़ी अच्छा लगता है। चाहे जब वो ब्रेक डाउन होके इमोशनली ब्रेक डाउन हो जाता है उस टाइम वाला सीन, उसका एक्सप्रेशन देखना, जब रोता है वो सब मतलब काफ़ी लाजवाब, काफ़ी खूबसूरत लगता है उसका मतलब परफॉर्मेंस देख के दिल को तसल्ली मिलेगा आपको उसका एक्टिंग देख के। उसके बाद बात करूँ नीतीश भारद्वाज का, तो इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है। इनका जो है कंपेयर टू स्वप्निल जोशी इनका रोल थोड़ा छोटा है, बट इनका परफॉर्मेंस बोल सकते हो जब भी ये आते हैं ना कुछ ना कुछ ट्विस्ट आता है इस सीरीज में। और क्लाइमेक्स में तो खतरनाक ट्विस्ट है, जिस प्रकार से क्लाइमेक्स में ट्विस्ट है ना लाजवाब है, मतलब सुपर नेचुरल ट्विस्ट है बोल सकते हो, जो कि काफ़ी मेरे को पर्सनली अच्छा लग रहा था। आप भी देखोगे तो आपको ज़रूर अच्छा लगेगा, मेरे को जहाँ तक लगता है सबका अपना अपना सोच भाई, लेकिन इनका परफॉर्मेंस मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है। एज ए कभी कभी तो आपको लगेगा कि भाई ये जो है इनका निगेटिव सेट्स आ रहा है, नहीं तो कभी पॉजिटिव, और लास्ट में तो एक कुछ अलग ही देखने को मिलेगा। तो इनका परफॉर्मेंस जो है काफ़ी लाजवाब है। उसके बाद स्क्रीन प्ले जो है काफ़ी इंगेजिंग है, कैमरा वर्क्स बहुत शानदार है कंपेयर टू सीज़न वन। इसमें जो है और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ है, क्योंकि सीज़न वन हिट हुआ था तो इसका जो है बजट लगता है बढ़ा दिया गया है, तो काफ़ी अच्छा इसमें जो है कैमरा शॉट्स देखने को देखने को मिलता है। साथ में जो इसका साउंड इफेक्ट्स बहुत जगह पे मेरे को अच्छा लगा, इसका साउंड इफेक्ट्स जो है काफ़ी अच्छा है। साथ में बात करूँ इसका डायलॉग्स, वैसे तो मराठी में बट डबिंग हुआ है तो डबिंग जो है काफ़ी अच्छा है। एक्सेप्ट मेरे को एक्सेप्ट मतलब कुछ मतलब वो बंदी जो है ना, जो न्यू एक्टर्स का जो इंट्रोडक्शन हुआ है सीजन टू में, जो कि दोनों का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रहता है, या बोले ये भारद्वाज सर का चाहे हो गया इनका ये स्वप्निल जोशी का, दोनों का जो गर्लफ्रेंड का रोल करते हैं एक्स्ट्रा अफेयर वाले, वो बंदी का जो है ना डबिंग जो है हिंदी मेरे को ख़राब लगा है। किसका, जो नीतीश भारद्वाज है जिनका ना गर्लफ्रेंड का रोल करती है जो वाला, उसका डबिंग मेरे को ख़राब लगा। जिस प्रकार से वो बोलती है ना, बहुत मेरे को लगता है कि किसी से डबिंग करवा दिया गया है, कुछ उस पर ध्यान ज़्यादा सही से दिया नहीं गया, वरना वो बंदी का परफॉर्मेंस एक्टिंग काफ़ी अच्छा था, डबिंग ख़राब था बट एक्टिंग उनका परफॉर्मेंस था दोनों का गर्लफ्रेंड के रूप में, तो उनका एक्टिंग काफ़ी लाजवाब था। साथ साथ जो है पूरा स्टोरी आपको जो है एंड होने तक पूरा बांध के रखेगा। और इसमें जो है सीजन थ्री का भी जो है भाई जब ख़त्म होता है तो सीज़न थ्री का भी हिंट दे दिया जाता है। तो सीज़न टू जो है ओवरऑल सीज़न टू जो है काफ़ी अच्छा है, इंगेजिंग स्क्रीन प्ले है, कैमरा वर्क्स गुड है, साउंड इफेक्ट्स गुड है, एक्टर का परफॉर्मेंस अच्छा है, डबिंग भी ठीक है। तो आप ज़रूर इसको देखो। अगर आपने देख रखी है तो आप ज़रूर कमेंट में बताओ कि आपको कैसा लगा।